पाँच से नौ मार्च के बीच में मध्य प्रदेश के कई जिलों में हो सकती है बरसात। किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, इस समय पर मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों में मौसम शुष्क बना हुआ है, लेकिन अब बहुत जल्द मध्य प्रदेश का मौसम बदल सकता है, क्योंकि मौसम विभाग के अनुसार पाँच, छः, सात, आठ और नौ मार्च के दौरान मध्य प्रदेश के कुछ जिलों में बादल छाए रहेंगे और कुछ स्थानों पर बारिश हो सकती है। तो क्या है मौसम विभाग का नया अपडेट, इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो आपको वीडियो स्क्रीन पर 5 मार्च की रिपोर्ट दिखाई दे रही है, जिसमें धार, झाबुआ, इंदौर, उज्जैन, खंडवा, खरगोन, इसके साथ साथ गुना, अशोकनगर, राजगढ़, इन जिलों के ऊपर हल्का पीला रंग दिखाई दे रहा है, जिसका मतलब ये है कि 5 मार्च के दौरान इन जिलों में बादल छाए रहेंगे और इन जिलों के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बरसात हो सकती है। इसके अलावा अगर 6 मार्च की रिपोर्ट देखें तो किसान भाइयों 6 मार्च के दौरान भी खंडवा, खरगोन, बैतूल, भोपाल, गुना, अशोकनगर, सागर, नीमच, मंदसौर इन जिलों के ऊपर हल्का पीला रंग दिखाई दे रहा है, जिसका मतलब ये है कि 6 मार्च के दौरान इन जिलों में बादल छाए रहेंगे। और किसान भाइयों अगर 7 मार्च की रिपोर्ट भी देखें तो 7 मार्च के दौरान भी जबलपुर, नरसिंहपुर, रीवा, पन्ना, सागर इन जिलों के ऊपर हल्का पीला रंग दिखाई दे रहा है। और 8 मार्च की रिपोर्ट देखें तो 8 मार्च के दौरान भी रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, जबलपुर, नरसिंहपुर, पन्ना तथा ग्वालियर इन जिलों के ऊपर हल्का पीला रंग दिखाई दे रहा है। तथा 9 मार्च के दौरान भी सागर, जबलपुर, नरसिंहपुर, हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल, रीवा, उमरिया, शहडोल इन जिलों के ऊपर हल्का पीला रंग दिखाई दे रहा है। तो किसान भाइयों, मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये जो जानकारी है मैंने आईएमडी की ऑफिशियल वेबसाइट से प्राप्त की है, तो आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी की सत्यता के लिए आईएमडी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप विजिट कर सकते हो। और अगर बात करें कि बारिश कितनी होगी तो किसान भाइयों अभी मैप में जो हल्का पीला रंग दिखाई दे रहा है, जिसका मतलब ये है कि उन ज़िलों के ऊपर बादल छाए रहेंगे और उन ज़िलों के एक दो स्थानों पर हल्की फुल्की बरसात हो सकती है, लेकिन ज़्यादा तेज़ बारिश होने की कोई संभावना नहीं है जिससे कि फसलों को नुकसान हो जाए। तो आपको बारिश की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
यह बारिश एक दो क्षेत्रों में होगी और होगी जहां पर भी बहुत ही कम होगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आप मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और भी आपके ज़िले में मौसम की क्या स्थिति है, कमेंट करके अवश्य बताना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।